linear algebra में matrices of linear transformation का एक question है consider the linear mapping f is such that ir square to ir square by f x y is equal to 3 x plus 4 y comma 2 x minus 5 y find the matrix A relative to the basis 1 0 0 1 and the matrix B relative to the basis 1 2 and 2 3 तो यहां पर linear transformation यह जो mapping है linear mapping f है ir square to ir square basis जो दिया हुआ है vector spaces का इस vector space का जैसा कि हम जानते है basis जो होती है वो unique तो होती नहीं है तो किसी भी vector space के two set of two different set of basis बन सकते हैं तो वही पहला basis जो है 1 0 0 1 दिया हुआ है और basis यह भी हो सकता है B2 let's say 1 2 and 2 3 हमें matrix of linear transformation निकालना है related to both basis तो पहले basis के respect में हम निकालते हैं तो इसके लिए में क्या करना होता है matrix of linear transformation के लिए t of 1 0 निकालते हैं वो क्या होगा f x y में हम रखेंगे 1 0 यहाँ पर रखेंगे तो क्या जाएगा 3 और 2 3,2 आ गया इसी तरीके t of 0 1 रखेंगे यहाँ पर तो क्या जाएगा इसकी value 4,5 अब यह जो vectors हैं वो इनसे मिलकर बन सकते हैं तो उसके coefficient क्या होंगे 1 0 और 0 1 से तो 1 0 का coefficient यहाँ क्या लगाना पड़ेगा यहाँ अगर 3 लिग दिया जाए और यहाँ पर 2 लिग दिया जाए तो 3 2 बन जाएगा 3 इंटू 1,0 प्लस 2 इंटू 0,1 तो 3,2 आ जाएगा उसी तरीके 4,-5 है तो 4 यहाँ होगा और-5 तो जो पहली मैट्रिक्स आफ्टीने ट्रांस्वर्मेशन आ जाएगी वो क्या आ जाएगी इसको हम ले सकते हैं मैट्रिक्स ए यह क्या है उसको लिखने का तरीका बीवन टू बीवन कर सकते हैं यहाँ खाली बीवन लिख सकते हैं तो वो क्या हो जाएगा जो कोफिसेंट आते हैं उनका ट्रांस्वर्मेश लिख देते हैं तो 3,4 और इधर 2,-5 तो यह हमारा पहला आंसर आ गया अब हमें यही प्रोसेस जो है दूसरे पार्ट के लिए इस बेसिस के रिस्पेक्ट में निकालना है तो 2 की वैलू क्या जाएगी और हमें के निकालना होगा टी 2 3 की वैलू टी 2 3 अब इसी fxy में हम रखेंगे तो वैलू क्या हो जाएगी वन और टू आठ तीन ग्यारा यानि ग्यारा पहला और दूसरा वन यानि टू माइनस का टैन यानि माइनस एट यह तरीक है इसको वैलू इसकी वैलू निकालते हैं तो क्या 2 कॉमा 3 रखते हैं तो कितना आ जाएगा 18 कॉमा माइनस 11 अब इन्हें हम इसके लीनियर कॉमिनेशन से लिख सकते हैं तो यहाँ पे लिखेंगे 1,2 और इधा 2,3 यहाँ पे लीनियर कॉमिनेशन क्या लिख दें यहाँ पे कोफिसेंट लिखना पड़ेगा ताकि वैलू हमारी यह वाली वैलू आ जाए इसके लिए अब यहाँ तो हम इसके लिए क्या कर सकते हैं A, B लिख सकते हैं कि A plus 2B is equal to 11 and 2A plus 3B is equal to minus 8 तो A और B की वैलू निकल आती है तो उसे अगर करते हैं तो हमारे पास जो वैलू निकल के आती है minus 49 और इधर 30 similarly इधर क्या आ जाएगा minus 76 और इधर 47 आ जाएगा तो जो matrix of linear transformation आ गई वो क्या आ जाएगी बी जो हम से पूछा हुआ है वो इन coefficients का क्या हो जाएगा transpose यानि minus 49 minus 76 और 30 और 47 तो पहले पार्ट का अशर यह हुआ और दूसरे पार्ट का अशर यह हुआ कराओ करवा है हाय झाल झाल